नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का RIMC Mathematics की जो ये सीरीज़ चल रही है, कॉन्सेप्ट सीरीज़, आज उसका Day 6 है। और क-, और पिछली क्लास में हम लोगों ने डेसिमल, खासकर जो रिपीटिंग डेसिमल्स हैं उनको फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे वो सीखा था। आज एक बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट सीखने जा रहे हैं और इवन RIMC में क्वेश्चंस आए भी हैं। आप LCM और HCF कैसे निकालोगे फ्रैक्शंस का, एक छोटा सा एग्जांपल है। सपोज आपको इस तरीके से तीन फ्रैक्शंस दिए, A upon B comma C upon D comma E upon F. अगर आपको इस फ्रैक्शन का LCM निकालना है सपोज, ठीक है, A upon B comma C upon D comma E upon F, तो जब आप LCM निकालोगे फ्रैक्शंस का तो जितने भी ये जो फ्रैक्शंस हैं इनके जो न्यूमरेटर है ना उनका तो आप LCM ही निकालोगे और जो ये डिनोमिनेटर्स है उनका HCF निकालोगे, ठीक है। So it's going to be what, it's going to be LCM of A comma C comma E upon HCF of B comma D comma F, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगर बाय द वे आपको दिया है one upon two, two upon five, seven upon six, suppose इस तरीके का अगर कोई फ्रैक्शन दिया है और आपको इसका LCM निकालना है, LCM, तो आप क्या करोगे, आप निकालोगे LCM ऑफ द न्यूमरेटर वाला पार्ट 1, 2 और 7, इसका आप क्या निकालोगे LCM अपॉन HCF निकालोगे आप, HCF किसका 2 कॉमा 5 कॉमा 6। अच्छा, what is going to be the LCM of 1 2 7? 1 2 7 का जो LCM आने वाला है वो कितना आएगा 14, it's going to be 14। HCF का क्या, यहाँ पर 2 5 6 का क्या HCF आने वाला है, इसका जो HCF आएगा, देखिए HCF is the highest common factor, okay. आप देखोगे 2 5 6 में क्या कॉमन है, 2 5 6 में देखिए तीनों में कॉमन होना चाहिए क्योंकि ये 5 एक प्राइम नंबर है, 5 इंटू 1 ही फैक्टर होगा, इसके वजह से इसमें सिर्फ 1 ही कॉमन है। तो you will get the answer 14। The LCM of all this fractions कितना आ गया आपका 14 आ गया। In the same way, in the same way अगर आपको HCF निकालना है, ठीक है, अगर आपको HCF निकालना है किसी भी फ्रैक्शन का, जैसे suppose A upon B comma C upon D comma E upon F, अगर इन फ्रैक्शंस का आपको HCF निकालना है तो आप क्या करोगे, आप HCF लोगे किसका, आप न्यूमरेटर का। बस इतना सा ध्यान रखना है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है। जब LCM निकालोगे तो न्यूमरेटर वाले का LCM ले लेना, डिनोमिनेटर का ऑटोमेटिकली HCF आ जाएगा। उसी तरीके से जब HCF निकालना हो तो न्यूमरेटर पार्ट का आप HCF लेंगे और डिनोमिनेटर पार्ट का LCM हो जाएगा फिर। तो HCF of A comma C comma E upon LCM of B comma D comma F. Same example देख लेते हैं, सेम एग्जाम्पल मैंने कौन सा फ्रैक्शन लिया था, मैंने लिया था one by two, two by five, one by two, two by five comma seven by six, yes I have taken seven by six, ठीक है। तो अगर हम इसका HCF निकालें तो HCF of this fraction is going to be the HCF of numerator वाला पार्ट, that is 1 2 7 अपॉन नीचे हो जाएगा LCM of 2 comma 5 comma 6।
Okay, अच्छा, तो so what is going to be the HCF of 1 2 7? अगर आप 1 2 7 में कॉमन देखोगे, अगेन क्या कॉमन मिलेगा आपको HCF? 1 is going to be the highest common factor. अच्छा, what is the LCM of 2 5 6? 6 की टेबल अगर आप बोलोगे तो बेसिकली 6 1 ज़ा 6, क्या सभी के मल्टीपल में आता है? नहीं आता है। 6 2 ज़ा 12 नहीं, 18 नहीं, 24 नहीं, 6 5 ज़ा 30, तो 30 आप देखोगे तो 30 6 के टेबल में तो आते ही आता है, 5 की भी और 2 के भी। तो 1 upon thirty is going to be the answer. 1 upon thirty is the HCF of this fraction. Okay, so I hope कि आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर एग्जाम में आ जाएगा तो आप इसी तरीके से उसे करेंगे। ओके, और इसी तरीके की कंसेप्चुअल वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना कि आपको ये जो कॉन्सेप्ट वाली सीरीज़ है कैसी लग रही है। मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय, ऑल द बेस्ट, जय हिंद।